अगर आप व्रत में सारी रेसिपीज़ खाकर बोर हो चुके हैं, कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं ना तो ये रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और हाँ, आप इसे व्रत में बनाइए या फिर बिना व्रत के भी आप इसको एंजॉय करेंगे ना तो भी आपको ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो देर किस बात की, चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही बने बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो एक लेना है मिक्सिंग बोल और इसमें डालेंगे सिंघाड़े का आटा। तो ये हमने कलछी से लिया है जिसकी साइज़ थोड़ी बड़ी है। ये हमने डेढ़ कप के जितना लिया है सिंघाड़े का आटा और इसको छान कर लेना है। वैसे ये सिंघाड़े का आटा हमारे घर का बना हुआ है। अब इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच ज़ीरा और टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे इसमें सेंधा नमक। इसमें आपको थोड़े से ब्लैक ब्लैक दिख रहे होंगे ना, तो इसमें काली मिर्च का पाउडर भी मिक्स है, जो कि मेरी मम्मी इसको मिक्स करके ही रखती हैं। जब व्रत में आलू वगैरह फ्राई करते हैं ना, तो ये काली मिर्च और सेंधा नमक मिक्स होता है। तो ये हमने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला है। और अब इसमें डालेंगे कटी हुई हरी मिर्ची और इसमें डालेंगे धनिया का पत्ता, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा फ्लेवर भी आता है इससे। और अब इसमें पानी डाल देते हैं। तो अभी हमने ये नॉर्मल साइज़ की ग्लास है, तो इससे हमने एक ग्लास पानी डाल दिया है। तो पानी ना एक साथ बहुत सारा नहीं डालिएगा। और अब इसको हम कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। तो इसको आप मिक्स कीजिएगा, इसमें लम्स वगैरह बिल्कुल नहीं होने चाहिए। लम्स फ्री इसका बैटर हमें बना लेना है इस तरीके का। और ये क्या होता है ना, सिंघाड़े का आटा अगर आपके पास नहीं है तो आप कुट्टू का आटा ले सकते हैं, या फिर जो राजगिरी का आटा होता है ना, वो सब भी अगर आप व्रत में खाते हैं तो इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, इस तरीके की होनी चाहिए। मतलब आप इसको गिराइए तो ये लगातार ऐसे एक साथ नहीं गिर रहा है, टूट टूट कर गिर रहा है ना, ये देखिए। तो ये कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट होती है, क्योंकि सिंघाड़े का आटा ऐसा होता है ना कि अगर ये बहुत ज़्यादा पतला हो गया तो जब आप इसको फ्राई करेंगे तो ये फैल जाता है, और अगर थिक हो गया तो खाने में टेस्टी नहीं लगता है। तो बैटर हमारा रेडी है। यहाँ पर हमने हाफ के जी पनीर लिया है, जिसको हमने इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इसको आपको जैसा टुकड़े आपको पसंद हो, छोटे बड़े, उस हिसाब से आप अपनी पसंद से इसको कट कर लीजिएगा। और ये बहुत ही गजब का लगता है और बनाने में तो एकदम आसान है। तो चलिए अब इसे क्या करना है ना, जब तक ये सारी तैयारियाँ इधर हम दिखा रहे हैं, तेल भी हमने गर्म होने के लिए रख दिया है गैस पर। और पनीर को इस तरीके से सिंघाड़े के आटे में डिप करना है। और इसकी कोटिंग देखिए, बहुत ही पतली सी कोटिंग आ रही है। इससे क्या होता है, ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और ऐसा नहीं है कि इतना पतला है कि पूरा बह जा रहा है, ऐसा भी नहीं है। तो चलिए अब इसको फ्राई करते हैं।
तो तेल को स्टार्टिंग में आप हाई गरम कीजिएगा अच्छे से और गैस की फ्लेम को आप शुरू में जब आप ये टुकड़े डालिए ना पनीर के तो उस समय गैस की फ्लेम को आप तेज़ कर दीजिएगा, मतलब कि हाई कीजिएगा। और उसके बाद जब कुछ सेकंड वेट कीजिएगा, फिर गैस की फ्लेम को मीडियम पे कर दीजिएगा। और ये बहुत ही जल्दी से बहुत ही क्विक बनते हैं ये, तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग भी नहीं लगेगा। और खाने में टेस्टी तो इतना ज़्यादा लगता है ना कि एक बार आप बनाकर तो देखिए, फ़ैन हो जाएंगे आप इसके। तो अभी गैस की फ्लेम को हमने मीडियम कर दिया है और सिंघाड़े का आटा जो होता है वो थोड़ा सा चिपकता है, तो एक साथ बहुत सारा डाल लेना, इसमें कम ही डालें या फिर जितना बड़ा आपका पैन या बर्तन हो उस हिसाब से। अगर वो चिपक भी जाते हैं थोड़े से ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब ये फ्राई हो जाएंगे तो बहुत ही ईजिली आप इसको निकाल पाते हैं। तो देखिए सारे पकौड़े अलग-अलग हैं और बहुत ही प्यारा सा इसमें कलर भी आ चुका है और कितने ज़्यादा ये फूल भी रहे हैं। ऐसा लग रहा है ना जैसे हमने इसमें कुछ सोडा वगैरह डाला है, लेकिन ये व्रत के लिए बना रहे हैं तो हमने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है। बहुत ही सिंपल मसालों के साथ हमने इसको बनाया है। इनफैक्ट मसाले क्या ही हमने नहीं डाले हैं इसमें, आपने देखा ही है। तो इसी तरीके से इसे अच्छा सा हमने क्रिस्प कर लिया है और ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्प हो चुके हैं। तो अब इसको हम निकाल लेते हैं और इसी तरीके से सारे पनीर के पकौड़ों को हम फ्राई कर लेते हैं। तो व्रत में अक्सर आलू खाते हैं या फिर और भी रेसिपीज़ ट्राई करते होंगे। ये बहुत ही जल्दी से बनने वाली रेसिपी है, खाने में बहुत ही फुलफिलिंग है, आपको बहुत ही पसंद आएगी और इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं ना। और सिंघाड़े का आटे की जब कोटिंग पतली होती है ना तो वो खाने में बहुत ही गजब लगते हैं। अगर आप थोड़ा सा थिक रखेंगे तो सिंघाड़े का आटे का टेस्ट ज़्यादा आएगा, तो वो उतना अच्छा नहीं लगता है। और अगर आप बहुत पतला करेंगे तब फ्राई करते समय आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसको हमने सर्व किया है टमाटर, हरी धनिया और हरी मिर्ची की चटनी के साथ, जो कि ये टमाटर की चटनी ग्रेट की हुई है। वो मिक्सी के जार वाली चटनी वो तो इतनी अच्छी नहीं लगती है क्योंकि वो एकदम फाइन पेस्ट हो जाता है ना। या तो फिर आप इसको सिलबट्टे पे बनाइए, लेकिन हमने इसको कद्दूकस करके बनाया है। और इसके साथ ये पनीर के पकौड़े तो वाह भाई क्या, एक बार आप बनाकर देखिएगा, पसंद आए तो डिसलाइक मार दीजिएगा, इससे ज़्यादा क्या ही बोलना है ना। तो ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो ट्राई करने के बाद अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आप नवरात्रि का व्रत रखते हैं ना तो बहुत सारी रेसिपीज़ आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी।